Welcome to next exam. आज है 19 सितंबर 2022 और 19 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बांस दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया गया है, यानी कि वर्ल्ड बैम्बू डे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये विश्व बांस दिवस मनाया क्यों जाता है? तो बांस संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाने और वैश्विक बांस उद्योग को बढ़ावा देने के लिए हर साल 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया जाता है। अच्छा, इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी 2009 में। कब? 2009 में। अच्छा, यहाँ पे एक और क्वेश्चन माइंड में क्लिक करना चाहिए कि पूरे दुनिया में बांस की सबसे ज़्यादा खेती किस देश में होती है? तो बांस का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन चाइना में होता है। बैम्बू प्रोडक्शन में चाइना नंबर वन पे है और अपना इंडिया दूसरे नंबर पे है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, अभी तक जितने इंपॉर्टेंट डे मैंने आपको बताए हैं, एक बार मैं आपको फिर रिवाइज कराता हूँ। अभी 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया गया, 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया गया, 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, अभियंता दिवस यानी कि इंजीनियर्स डे और विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस मनाया गया। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया गया। 11 सितंबर को पैट्रियट डे और विनोबा भावे की जयंती मनाई गई। 11 सितंबर को ही राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस और विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस मनाया गया। 9 सितंबर को हिमालय दिवस और वर्ल्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल डे मनाया गया। 8 सितंबर को विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस, विश्व फिजियोथेरेपी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया। 7 सितंबर को ब्राजील का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। 7 सितंबर को ही नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस मनाया गया। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया। 3 सितंबर को नेशनल स्काई स्क्रैपर डे और अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस मनाया गया।
दो सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया। तो सितंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हैदराबाद मुक्ति दिवस समारोह का उद्घाटन किसने किया है? तो गृह मंत्री अमित शाह ने अभी हैदराबाद मुक्ति दिवस समारोह का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आपको पता है हैदराबाद रजवाड़ा 17 सितंबर 1948 को भारतीय संघ में शामिल हुआ था, इसीलिए अभी 17 सितंबर को हैदराबाद मुक्ति दिवस मनाया गया और इसका जो समारोह हुआ है इसका उद्घाटन गृह मंत्री अमित शाह ने किया। अब हैदराबाद ये तेलंगाना में है, तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन है? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना के गवर्नर कौन है? डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन। अच्छा, भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय अब तेलंगाना में स्थापित होगा। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कॉर्निया हैदराबाद में विकसित हुआ है। तेलंगाना में बोनालू महोत्सव शुरू हुआ। तेलंगाना सरकार ने टी हब सुविधा खोली है। एनटीपीसी ने भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना तेलंगाना में शुरू की है। पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट अभी हैदराबाद में स्थापित की जाएगी। और प्राणहिता पुष्करुल त्योहार ये तेलंगाना में मनाया गया। इतना आप तेलंगाना के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चीन और कौन सा देश मून रोवर मिशन पर साझेदारी करेंगे? तो अभी चाइना और यूएई मून रोवर मिशन पर साझेदारी करेंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इस परियोजना के तहत यूएई राशिद टू नामक एक रोवर विकसित करेगा। चीन और यूएई साझेदारी करेंगे और इस परियोजना के तहत यूएई राशिद टू नाम का एक रोवर विकसित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मुंबई इंडियंस के स्वामित्व वाली फ्रेंचाइजी एमआई अमीरात ने किसे अपना मुख्य कोच नियुक्त किया है? तो एमआई अमीरात ये मुंबई इंडियंस के स्वामित्व वाली एक फ्रेंचाइजी है। ये यूएई की इंटरनेशनल टी ट्वेंटी लीग की फ्रेंचाइजी है। इसने अभी शेन बॉन्ड को अपना मुख्य कोच अपॉइंट किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं शेन बॉन्ड और इन्हीं को मुंबई इंडियंस के स्वामित्व वाली फ्रेंचाइजी एम आई अमीरात ने अपना मुख्य कोच अपॉइंट किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संस्था ने आँगन 2022 सम्मेलन का आयोजन किया है? तो अभी ऊर्जा दक्षता ब्यूरो ने आँगन 2022 सम्मेलन का आयोजन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, आँगन यानी कि augmenting nature by green affordable new habitat. क्या है? Augmenting nature by green affordable new habitat. ये ऊर्जा दक्षता और कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर किस देश की आधिकारिक यात्रा पर गए हैं? तो हमारे विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, ये अभी 18 सितंबर से 28 सितंबर तक अमेरिका की आधिकारिक यात्रा पर गए हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ये अमेरिका गए हैं तो अभी अमेरिका में एक दशक के बाद पोलियो का पहला मामला दर्ज किया गया। अमेरिका की सीनेट ने गन कंट्रोल विधेयक पारित किया है। आरती प्रभाकर को अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। भारत, इजराइल, यूएई और यूएस ने एक नया आई टू you to समूह बनाया है। अमेरिका में निर्मित सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर ने फुगाकू को पीछे छोड़ दिया है। अमेरिका का निर्मित सुपर कंप्यूटर है फ्रंटियर, इसने जापान के फुगाकू को पीछे छोड़ा है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संपत्ति पंजीकरण को डिजिटाइज करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो अभी महाराष्ट्र संपत्ति पंजीकरण को डिजिटाइज करने वाला पहला राज्य बना। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब महाराष्ट्र बना है तो ये है मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र की चीफ मिनिस्टर कौन है? एकनाथ शिंदे। और महाराष्ट्र की गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। अच्छा, अभी मारबत उत्सव नागपुर में मनाया गया। देश की पहली electric double decker AC bus Mumbai में शुरू हुई है। महाराष्ट्र सरकार ने दही हांडी को खेल का दर्जा देने की घोषणा की है। भारत ने नागपुर में सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है महाराष्ट्र। ये मैं आपको बार बार रिवाइज करा रहा हूं। चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक महाराष्ट्र है। फलों का सबसे बड़ा उत्पादक आंध्र प्रदेश है। सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक उत्तर प्रदेश है और मछलियों का सबसे बड़ा उत्पादक तमिलनाडु है। अच्छा, महाराष्ट्र की कैबिनेट ने जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी है और माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की जलवायु कार्यकर्ता वेनेसा नकाटे को यूनिसेफ का सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया। तो युगांडा की जलवायु कार्यकर्ता हैं वेनेसा नकाटे, इनको अभी यूनिसेफ का सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं जलवायु कार्यकर्ता वेनेसा नकाटे। अब ये युगांडा की हैं तो ये है मैप में युगांडा। युगांडा की कैपिटल क्या है? कंपाला। युगांडा की करेंसी क्या है? युगांडा शिलिंग। और युगांडा के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? योवेरी मुसेवेनी। कौन है? योवेरी मुसेवेनी। अब यूनिसेफ यानी कि United Nation International Children Emergency Fund, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1946 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? टॉरे हैटन। कौन है? टॉरे हैटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने तीन साल के लिए सुमंत कठवालिया को अपना एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया है? तो अभी इंडस इंड बैंक ने सुमंत कठपालिया को अगले तीन साल के लिए अपना एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये है सुमंत कठपालिया और इन्हीं को इंडस इंड बैंक ने अपना एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया है। अच्छा, इंडस इंड बैंक इसकी स्थापना कब हुई? 1994 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? सुमंत कठपालिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल कांग्रेस और प्रदर्शनी 2022 की मेजबानी किस देश ने की है? तो अभी डेनमार्क ने विश्व जल कांग्रेस और प्रदर्शनी 2022 की मेजबानी की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब डेनमार्क ने की तो ये है मैप में डेनमार्क। डेनमार्क की कैपिटल क्या है? कोपेनहेगन। डेनमार्क की करेंसी क्या है? डेनिश क्रोना। और डेनमार्क के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मैटे फ्रेडरिक्सन। कौन है? मैटे फ्रेडरिक्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एमएसएमई के राष्ट्रीय बोर्ड की अठारहवीं बैठक की अध्यक्षता की है? तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे केंद्रीय एमएसएमई मंत्री हैं नारायण राणे। इन्होंने अभी एमएसएमई के राष्ट्रीय बोर्ड की अठारहवीं बैठक की अध्यक्षता की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की उप कप्तान राचेल हेंस ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की? तो राचेल हेंस ये ऑस्ट्रेलिया की उप कप्तान है। इन्होंने अभी क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है राचेल हेंस। अच्छा, अभी सुरेश रैना ने भी क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की। रॉबिन उथप्पा ने भी क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है।
अब ऑस्ट्रेलिया, तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीज। कौन है? Anthony Albanese. Next question है, हाल ही में जारी ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2022 में कौन शीर्ष पर रहा? तो अभी ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2022 जारी किया गया, इसमें वियतनाम टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, वियतनाम फर्स्ट पे है। अच्छा, अपना इंडिया फोर्थ नंबर पे है, ये याद रखना है। इंडिया कौन से नंबर पे है? फोर्थ नंबर पे है। अब वियतनाम टॉप पर है तो ये है मैप में वियतनाम। वियतनाम की कैपिटल क्या है? हनोई। वियतनाम की करेंसी क्या है? वियतनामी डोंग। और वियतनाम के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? फाम मिन चिन। कौन है? Pham Minh Chinh. Next question है, हाल ही में इकसठवां सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट बॉयज अंडर 14 का खिताब किस राज्य ने जीता? तो ये मणिपुर ने जीता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मणिपुर, तो ये है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह। और मणिपुर के गवर्नर कौन है? ला गणेशन। कौन है? ला गणेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 किस देश में खेला जाएगा? तो अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 साउथ अफ्रीका में खेला जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब साउथ अफ्रीका, तो ये है मैप में साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका की तीन कैपिटल हैं, केप टाउन लेजिस्लेटिव कैपिटल है, प्रेटोरिया एग्जीक्यूटिव कैपिटल है और ब्लोएमफोंटेन ज्यूडिशियल कैपिटल है। साउथ अफ्रीका की करेंसी क्या है? साउथ अफ्रीकन रैंड। और साउथ अफ्रीका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Cyril Ramaphosa. अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि भारत का पहला डिजिटल सिटी कौन सा बनेगा? तो अभी इंदौर भारत का पहला डिजिटल सिटी बनेगा, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के छिहत्तर में शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh आरसी I N D R E S H R C. Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.